हम सब अपने जीवन में अपनी अपनी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए कभी ना कभी किसी समय ईश्वर के सामने प्रार्थना अवश्य करते हैं। ईश्वर ईश्वर के समक्ष अपनी भावनाओं को, अपनी इच्छाओं को रखते हैं। आज हम उसी प्रार्थना से संबंधित एक कविता पढ़ने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं कनकलता झा। बच्चों, आज आप लोगों के लिए वह Shakti hame do कविता लेकर प्रस्तुत हुई हूँ। प्रार्थना मनुष्य को हमेशा ही श्रेष्ठ बनाती है। मनुष्य प्रार्थना के जरिए श्रेष्ठ बनता है। वो प्रार्थना मनुष्य अपने लिए करे या किसी और के लिए। यह मनुष्य में दया, ममता, परोपकार, अहिंसा, सहयोग जैसे गुणों का निर्माण तथा विकास करती है। जब मनुष्य किसी से प्रार्थना करता है, चाहे वो ईश्वर हो या किसी मनुष्य के समक्ष, तो मानव जब ऐसा करता है तो उसके अंदर दया, ममता जैसी भावनाएं उत्पन्न होती हैं, जो कि मानवीय गुण है। परोपकार, अहिंसा जैसे गुण उसके समक्ष आते हैं। और न कि सिर्फ इन गुणों का निर्माण होता है मनुष्य के अंदर, धीरे-धीरे प्रार्थना इन गुणों को विकसित भी करती है। प्रस्तुत कविता में कवि ने सभी की मंगल कामना करते हुए प्रार्थना की है। क्या प्रार्थना की है, आइए हम इस कविता के माध्यम से पढ़ते हैं। कविता है wah Shakti hame do। कवि मुरारी लाल शर्मा देशबंधु। इनकी कविताएं बहुत स्वाभाविक और सरल शब्दों से रचित होती हैं। इनकी कविताओं के माध्यम से हम बहुत कुछ जान सकते हैं, सीख सकते हैं। खासकर इन्होंने बच्चों के लिए बहुत कुछ लिखा है। इन्होंने बच्चों से संबंधित बहुत कुछ लिखा है और जिसके जरिए वो बच्चों की जो स्वाभाविक चेष्टाएं होती है, जो उनकी निश्चल चेष्टाएं होती हैं, उनको कहीं ना कहीं हमारे समक्ष प्रार्थना के जरिए हो, क्या चाहते हैं वो उसके जरिए हो, और कवि क्या चाहते हैं वो सब कुछ इस प्रार्थना के जरिए वो बताने की कोशिश कर रहे हैं। आइए पढ़ते हैं। wah Shakti hame do दयानिधि, कर्तव्य मार्ग पर डट जाए, पर सेवा पर उपकार में हम जग जीवन सफल बना जाए। कवि कहते हैं कि हे ईश्वर, बच्चों के द्वारा प्रार्थना करवाते हैं कि हे ईश्वर, हे दया करने वाले दयानिधि, आप हमें ऐसी शक्ति दो कि हम कर्तव्य मार्ग पर डट जाएं। हमारा जो कर्तव्य है हम उससे कभी विचलित ना हो। हम अपने कर्तव्य को पूरा करने के लिए सदैव सदैव सजग रहें। पर सेवा पर उपकार में हम, पर यानी कोई और दूसरा, दूसरों की सेवा, दूसरों के उपकार में हम जग जीवन सफल बना जाए। हम अपना जीवन सफल बना जाए दूसरों की सेवा में, दूसरों की भलाई करने में। हम मनुष्य क्या करते हैं? हम मनुष्य में एक बड़ी विचित्र विडंबना है कि हम सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, हम अपना स्वार्थ सिद्ध करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ कवि प्रार्थना कर रहे हैं, यहाँ कवि शक्ति भी मांग रहे हैं, लेकिन किस लिए मांग रहे हैं? वो शक्ति सिर्फ मांग रहे हैं मनुष्य की, सारे मनुष्यों की सेवा के लिए, सबके उपकार के लिए, सिर्फ अपने लिए नहीं। उन्होंने उनके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है? मानव का उत्थान होना, मानव का पतन नहीं। सिर्फ अपना स्वार्थ सिद्ध करना उनका उनका कर्तव्य नहीं है। उनके लिए उनका कर्तव्य है हर मनुष्य की सेवा करना, हर मनुष्य का उपकार करना।